दोस्तों, क्या आपको पता है ethereum 2.0 वर्जन लॉन्च होने जा रहा है? release date अभी कंफर्म नहीं है। कहा यह जा रहा है कि ethereum 2.0 version अप्रोक्सीमेटली 30 जुलाई 2020 तक लॉन्च हो जाएगा, जो कि ethereum की फिफ्थ एनिवर्सरी डेट भी है। जैसे ethereum 2.0 लॉन्च हो जाएगा देन ethereum की प्राइसेस तीन गुना से लेके पाँच गुना तक ईजिली बढ़ सकती हैं। 2020 के लास्ट तक उम्मीद की जा रही है कि ethereum 2.0 फुली लॉन्च हो जाएगा। मोर देन 98% चांसेस हैं कि ethereum से हमें बहुत बड़ा प्रॉफिट होने वाला है। आपको वो मैं सारी रीजंस बताऊंगा कि ethereum कॉइन की प्राइसेस क्यों बढ़ेंगी, ethereum 2.0 वर्जन है क्या। सॉरी टू से वीडियो थोड़ी सी टेक्निकल है जिसकी वजह से आप थोड़ा सा बोर हो सकते हैं, इसके लिए आप पॉपकॉर्न खा सकते हैं। अ, दोस्तों, वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपने वीडियो को अभी तक, अ, अ, लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, टेलीग्राम चैनल को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप, अ, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करते हैं तो वहाँ पे आपको मार्केट की इंस्टेंट अपडेट्स भी मिलेंगी और, अ, फ्री में बाइंग एंड सेलिंग सिग्नल्स भी दिए जाते हैं क्रिप्टो करेंसी के रिलेटेड। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको, अ, दो टर्मिनोलॉजी बताने वाला हूँ, proof of work, proof of stake. Proof of work जिसको पी ओ डब्ल्यू भी कहा जाता है, प्रूफ ऑफ स्टेक जिसको pos भी जिसकी शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है। ethereum, अ, 2.0, अ, वर्जन का मेन पर्पस ये है कि वो पी ओ डब्ल्यू को छोड़ के प्रूफ ऑफ स्टेक पे कन्वर्ट होने जा रहे हैं। proof of work में ये होता है कि आपको बहुत ज़्यादा mining रिग्स लगानी पड़ती हैं, जैसा कि माइनर्स करते थे पहले और अभी भी फ़िलहाल कर रहे हैं, तो, अ, जिससे इलेक्ट्रिसिटी भी बहुत ज़्यादा कंज्यूम होती है और ट्रांजैक्शन की स्पीड भी कम होती है, जिसके नतीजे में अगर वो कोई ट्रांजैक्शन वैलिडेट करते हैं तो उनको, अ, रिवॉर्ड मिलता है, उनको प्रॉफिट मिलता है, ठीक है। proof of work की मैं बात कर रहा हूँ। प्रूफ ऑफ स्टेक पे क्या होता है कि आपको एक, अ, स्पेसिफिक क्वांटिटी में ethereum कॉइन को होल्ड करना होगा, स्टेक करना होगा, जिससे आपको भी, अ, रिवॉर्ड मिलेगा अगर आप कोई ट्रांजैक्शन जो है वो वैलिडेट करते हैं। जस्ट लाइक माइनर्स की तरह, जैसा पहले, अ, लाखों की करोड़ों की मशीनरीज लगानी पड़ती थी ethereum को माइन करने के लिए, रिवॉर्ड लेने के लिए, अभी जस्ट आपको ओनली 32 ethereum जो है वो स्टैक करने होंगे तो आपको माइनर्स जितना ही प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है, है ना मज़े की बात। प्रूफ ऑफ वर्क में इलेक्ट्रिसिटी भी बहुत ज़्यादा कंज्यूम होती है और स्केलेबिलिटी का भी इशू है। ethereum 2.0 का जो मेन पर्पस है ना लॉन्च होने का, वो बेसिकली स्केलेबिलिटी इश्यूज है। आपको भी पता है कि मोर देन थाउजेंड डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन जो हैं वो Ethereum का जो नेटवर्क है वो यूज़ कर रही हैं। Even that coin market cap पे भी आप चले जाओ तो इस टाइम पे मोर देन 80% ऐसे कॉइन्स हैं जो कि Ethereum का नेटवर्क यूज़ कर रही हैं, जिसकी वजह से जो ट्रांजैक्शन की जो स्पीड है वो भी बहुत ज़्यादा कम है और ट्रांजैक्शन जो कॉस्ट है वो भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है। इस टाइम पे Ethereum की जो नेटवर्क की स्पीड है वो ट्वेंटी ट्रांजैक्शन पर सेकंड है, ठीक है, जो कि एक बहुत बड़ा इशू भी है। डेफिनेटली जब थाउजेंड्स ऑफ डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन इस पर रन कर रही हैं, फ्यूचर में और ज़्यादा बढ़ेंगी, तो अगर इसकी ट्रांजैक्शन स्पीड थोड़ी रह जाएगी तो फिर डेफिनेटली लोग Ethereum का प्लेटफॉर्म छोड़ सकते हैं, जिसकी वजह से इन्होंने अभी ये डेवलपमेंट लेके आ रहे हैं कि ये शार्डिंग की टेक्नोलॉजी को यूज़ करेंगे। आपने शार्डिंग का वर्ड पहले भी मेरे चैनल पे काफ़ी दफ़ा सुना होगा। आप गेस कर सकते हैं इस टाइम पे कौन सा कॉइन है जो शार्डिंग की टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रहा है? आपके जहन में एकदम से क्लिक हो गया होगा। जी हाँ, वो है जिलिका कॉइन, ठीक है, जो कि Ethereum का एक स्ट्रॉन्ग कंपेटिटर भी है। ये भी शार्डिंग की टेक्नोलॉजी को यूज़ करेंगे प्रूफ ऑफ स्टेक को यूज़ करते हुए, जिससे ट्रांजैक्शन की जो स्पीड है वो 20 ट्रांजैक्शन पर सेकंड अभी है से बढ़कर 10,000 ट्रांजैक्शन पर सेकंड हो जाएगी। इसके बरक्स जो सेंट्रलाइज नेटवर्क्स हैं ना, जैसे पेपाल हो गया और वीज़ा हो गया, ये एक मिनट एक एक सेकंड में 1667 ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, वैलिडेट कर रहे हैं, ठीक है। और इसके अलावा जो ट्रांजैक्शन कॉस्ट है वो भी ना होने के बराबर रह जाएगी। क्या आपको पता है कि Ethereum का जो एक ट्रांजैक्शन है आ, उसकी जो ट्रांजैक्शन कॉस्ट है वो कितनी ज़्यादा है? आपका आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ईच ट्रांजैक्शन और on Ethereum network uses about 29 kilowatt hours enough electricity to power an average American household to 24 hours. एक ट्रांजैक्शन को एग्जीक्यूट करने में जितनी इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम होती है उतने एक एवरेज जो घर है वो 24 आवर में उतनी बिजली कंज्यूम करता है। तो जिसकी वजह से mining काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव भी है और ट्रांजैक्शन की जो स्पीड है वो भी कम है अभी जो proof of work में, और इसके अलावा एक्सपेंसिव भी है। तो इसके लिए Ethereum की टीम ने ये डिसाइड किया है कि वो प्रूफ ऑफ स्टेक पे लेके आएंगे ethereum network को। तो आप भी staking कर सकते हैं, जस्ट 32 Ethereum को आप नोड्स पे स्टैक करके प्रॉफिट ले सकते हैं हमेशा के लिए। जितने ज़्यादा आप Ethereum आप स्टैक करते जाओगे उतना ही आपको ज़्यादा प्रॉफिट होता जाएगा। अब माइनर्स डेफिनेटली mining रिस्क का तो कोई काम रहेगा नहीं, तो मजबूरी के तौर पे उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा Ethereum कॉइन बाय करना होंगे और स्टैक करना होंगे। जिसके पास सबसे ज़्यादा Ethereum होंगे उनको उससे ज़्यादा जो है वो रिवॉर्ड मिलता जाएगा। तो इससे फ़ायदा क्या होगा ट्रेडर्स को, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा जो ethereum है, एक अंदाजे के मुताबिक टेन मिलियन ऐसे ethereum कॉइन है जो कि ethereum की staking के लिए यूज़ होंगे, लॉक हो जाएंगे टेन मिलियन। आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस टाइम पे सर्कुलेटिंग जो सप्लाई है वन हंड्रेड टेन मिलियन है, इसमें से टेन मिलियन कम अज़ कम मैं बात कर रहा हूँ, अगर वो staking के लिए यूज़ होते हैं तो ethereum की जो प्राइसेस है कम अज़ कम दो से तीन गुना बढ़ जाएगी और फ्यूचर में ये staking पावर बढ़ती जाएगी और ethereum की जो प्राइसेस हैं वो भी इंक्रीज़ होती जाएंगी और प्रॉफिट हमें मिलता जाएगा सिंपली होल्ड करने से, ठीक है। और इसके अलावा इसकी हाइप जो है वो बहुत ज़्यादा क्रिएट हो रही है सोशल मीडिया के ऊपर भी। अभी ज़्यादा हमारी कम्युनिटी में, हिंदी कम्युनिटी में, उर्दू कम्युनिटी में ethereum 2.0 वर्जन की कोई बात नहीं कर रहा है। इससे पहले कोई मीन के ये बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट कर जाए तो हमें इस टाइम पे ethereum को बाय कर लेना चाहिए, इतनी ज़्यादा हाई प्राइसेस भी नहीं है और हमें प्रॉफिट भी ज़्यादा हो सकता है अगर आप इसको अभी से बाय करते हो। मैं तो इसको और ज़्यादा बाय करने जा रहा हूँ डिफरेंट प्राइसेस पे, डिफरेंट टाइम फ्रेम्स में, ठीक है। ऐसे नहीं कि आज आप वीडियो देख रहे हो आज ही आप इसको बाय कर लो, ठीक है, आज कर लो, वीक के बाद कर लो, जब डंप आए तब इसको बाय कर लो और इसको बाय करके आप अपनी पावर को बढ़ाते जाएं और जब आपको लगे आपको दो से तीन गुना, चार गुना, पाँच गुना प्रॉफिट हो चुका है, देन आप उसको सेल करके प्रॉफिट ले सकते हैं। होपफुली आपको इस वीडियो में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर आपको लगता है कि आपको वन परसेंट भी नॉलेज मिला है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। Happy trading, take care.